सूजी का ये बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ले ली है। इसके अंदर तीन कप के करीब मैं पानी डाल रही हूँ सबसे पहले। तो ये नाप के मैंने तीन कप के करीब इसमें पानी डाल दिया है। मैं यहाँ पे कप से मेजरमेंट ले रही हूँ, आप घर में अवेलेबल किसी भी एक कटोरी से सारे मेजरमेंट्स ले सकते हैं। इसके बाद इसके अंदर दो से तीन बूंद के करीब तेल डाल देंगे हम। साथ में मैं इसके अंदर डाल रही हूँ नमक स्वाद अनुसार। थोड़ा सा मैंने काली मिर्ची का पाउडर यहाँ पे पीस के रखा था, वो भी मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। यहाँ पे मैंने एक चम्मच के करीब बारीक काट के अदरक रखी है, ये भी मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। साथ में मैंने हरी मिर्ची भी डाली है इसमें बारीक काट के। अब मैं इसके अंदर गाजर डाल रही हूँ बारीक काट के। तो यहाँ पे आप वेजिटेबल्स और भी ले सकते हो, मैंने सिर्फ गाजर एक्स्ट्रा डाली है। तो जैसे ही पानी हमारा इसके अंदर बॉईल हो जाएगा, इसके अंदर हम डाल देंगे दो कप के करीब सूजी, लेकिन एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ी-थोड़ी करके डालेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक कप के करीब सूजी डाल दी है और लगातार चलाते हुए डालेंगे ताकि गुठलियाँ ना पड़े। और दूसरा कप सूजी का भी मैंने इसके अंदर डाल दिया है। गैस को हम बंद कर देंगे अब, और ये सारी चीज़ों को हम एक साथ अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए लम्स नहीं होने चाहिए, गैस बंद कर दी है, बस गर्म पानी में ही हमको मिक्स करना था। और ये देखिए ये बहुत ही अच्छे तरीके से सूजी जो है फूल गई है, इसने सारे पानी को सोख लिया है और ये बिल्कुल हल्की सी जैसे है ड्राई सी हो गई है और बंद गई है। तो इसको एक बार अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। उसके बाद इसको ढक के हम जो है फूलने के लिए छोड़ देंगे। तो मैं इसको ढक देती हूँ, गैस मैंने बंद कर दी है, याद रखिएगा। तो इसको पाँच से छः मिनट के लिए हम ढक के रख देंगे। ये देखिए friends, पाँच से छः मिनट हो गए हैं, ये अभी तक पूरी तरह सूजी जो है ठंडी नहीं हुई है। ध्यान रखिएगा इस बात का कि सूजी आपकी पूरी तरह ठंडी नहीं होनी चाहिए, हल्का सा ये जो मिक्स है गर्म ही होना चाहिए। और ये फूल गई है अच्छे तरीके से, तो इसको मैंने एक बाउल में निकाल दिया है। यहाँ पे ये थोड़ा सा और मैं इसको ठंडा कर लूँगी। इतना हमें ठंडा कर लेना है जैसे कि हम हाथ इसको लगा सकें अच्छे तरीके से। और जैसे ही हम देख लेंगे कि ये अब हम हाथ लगा सकते हैं अच्छे से, इसको हम जो है उसलना शुरू करेंगे, इसको गूँथेंगे हम और इसकी बहुत ही सॉफ्ट सी डो बनाएंगे। थोड़ा सा हाथ में जो है ऑयल लगा लीजिए और आप इसको अच्छे तरीके से उसल लीजिए। एक्स्ट्रा पानी इसमें डालने की ज़रूरत नहीं है, हम इसका अच्छे से गूँथ के और डो बनाएंगे सॉफ्ट सा। तो ये देखिए मैंने इसको गूँथ लिया है और ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट सी हमारी ये डो बनके तैयार हो गई है। इसमें क्रैक्स बिल्कुल भी नहीं है, बहुत ही स्मूथ हो गई है। अब इसके बाद इसकी हम छोटी-छोटी सी बॉल्स बना लेंगे। ये देखिए छोटे साइज़ की बॉल बनाइएगा क्योंकि ये बाद में फूल जाएगी थोड़ी सी। तो ये देखिए इतनी छोटी-छोटी मैं प्यारी प्यारी सी क्यूट क्यूट सी ये बॉल बना लूँगी। और ये देखने में तो सुंदर बहुत लगती हैं, खाने में भी ये बहुत ही टेस्टी नाश्ता है। प्लस ये बहुत ज़्यादा हेल्दी है क्योंकि इसके अंदर तेल का हम बहुत ही कम इस्तेमाल करने वाले हैं। तो ये देखिए सारी की सारी बॉल्स मैंने बना के तैयार कर ली हैं। आप चाहें तो इन बॉल्स को आप फ्रीज़ करके भी रख सकते हैं बाद के यूज़ के लिए।
तो ये देखिए, ये बॉल्स हमारी तैयार हो गई हैं। चलिए अब इनको जो है हम स्टीम कर लेते हैं। आज हम फ्राई नहीं कर रहे हैं तेल का, क्योंकि हम बहुत कम इस्तेमाल कर रहे हैं। ये नाश्ता बहुत ही हेल्दी है तो मैं इनको स्टीम करने वाली हूँ। तो ये जो है यहाँ पे मैंने एक जाली वाली प्लेट ले ली है। इस तरह की प्लेट आपके पास होगी ही, अगर नहीं हो तो आप जो है इडली स्टीमर उसके अंदर भी ये स्टीम कर सकते हैं। तो स्टीम करने के लिए यहाँ पे एक भगोने में मैंने दो ग्लास के करीब पानी चढ़ा दिया था और पानी बॉईल होने लग गया है। अब ये प्लेट हम जिसमें हमने ऑयल लगा रखा है इसको ऊपर रखेंगे और इसके बाद इसके ऊपर ये हम बॉल्स रख देंगे। आप इडली कुकर में भी ये बहुत ही आसानी से बना सकते हो। तो ये देखिए, मैंने कम से कम आधी बॉल्स इसके ऊपर रख दी हैं। हम दो बार में स्टीम करेंगे क्योंकि ये फूल जाती है थोड़ी सी, तो स्पेस ज़रूर दीजिएगा बीच में। ये देखिए, और इनको कम से कम हम 10 से 15 मिनट के लिए स्टीम होने के लिए छोड़ देते हैं। तो ये देखिए friends, ये स्टीम हो गई हैं। 10 से 15 मिनट मैंने इनको अच्छे तरीके से स्टीम कर लिया है और आप देख सकते हैं कि ये बहुत ही अच्छे तरीके से फूल गई हैं। ये देखिए, अपनी साइज़ से ये डेढ़ गुना तक बढ़ जाती हैं और बहुत ही स्पंजी बन जाती हैं। तो ये अभी तो बहुत गर्म है, थोड़ी देर बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि ये बहुत ही ज़्यादा स्पंजी बन गई हैं। तो इनको हम निकाल लेंगे। तो ये बहुत ज़्यादा गर्म है, लेकिन मैं आपको एक बॉल दिखाती हूँ। ये देखिए, ये बहुत ही ज़्यादा स्पंजी है। ये देखिए कितनी स्पंजी ये बॉल बनी है और बहुत ही अच्छे तरीके से फूल जाती है। तो ये बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस और बहुत ही हेल्दी हमारी suji bolls बनके तैयार हैं। चलिए अब इनका जो है हम मसाला बना लेते हैं। तो, तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ली है, इसके अंदर एक चम्मच के करीब मैंने ऑयल गरम करने के लिए रखा है। जैसे ही ऑयल हमारा गर्म हो जाता है इसके अंदर हम डालेंगे एक छोटे चम्मच के करीब राई, आधे छोटे चम्मच के करीब मैंने इसके अंदर ज़ीरा भी डाला है, दो चुटकी के करीब मैं इसके अंदर हींग डाल रही हूँ, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। इसके बाद मैंने यहाँ पे एक छोटे चम्मच के करीब ले लिए हैं धनिए के दाने, इनको मैंने अच्छे से क्रश करके डाला है, साबुत धनिया मैंने डाला है। इसके बाद दो सूखी लाल मिर्च भी डाली है और मैं थोड़ी सी हरी मिर्च भी डाल रही हूँ इसके अंदर। तो ये सारी चीज़ों को हम अच्छे तरीके से फ्राई कर लेंगे। एक बार अच्छी सी खुशबू आ जाएगी। इसके बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच के करीब लाल मिर्ची का पाउडर, वन फोर्थ चम्मच के करीब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ हल्दी और साथ में थोड़ा सा मैंने नमक डाला है। तो इनको भी हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे, ज़्यादा देर नहीं फ्राई करना है। इसके इसके बाद मैं इसके अंदर फ्लेवर के लिए डाल रही हूँ सांभर मसाला। तो एक छोटे चम्मच के करीब मैं इसके अंदर सांभर मसाला डाल रही हूँ। आप चाहें इसके अंदर तो पाव भाजी मसाला डाल सकते हो, छोले मसाला डाल सकते हो, तो आपका जो फ्लेवर है डिश का वो बिल्कुल ही चेंज हो जाएगा। तो ट्राई कीजिएगा, एक्सपेरिमेंट कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप कौन सा वाला मसाला डाल रहे हैं। जैसा आप मसाला डालेंगे वैसा ही इसका फ्लेवर चेंज हो जाएगा। तो आप डिफरेंट डिफरेंट तरीके से इसको ट्राई कर सकते हो।
तो यहाँ पे देखिए ये बॉल्स भी मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं। हल्का सा पानी मैंने डाला था ताकि मसाला हमारा जले नहीं और बॉल्स को अच्छे से हम कोट कर लेंगे। ये देखिए मसाला बहुत ही अच्छे तरीके से सारी बॉल्स के ऊपर कोट हो जाता है और बहुत ही टेस्टी ये मसाला बनता है, बहुत ही टेस्टी ये नाश्ता बनता है। इसके बाद मैं इसके ऊपर एक चम्मच के करीब कोकोनट पाउडर डाल रही हूँ। ये नारियल का बुरादा है, इससे टेस्ट इन्हेंस होगा साउथ इंडियन फ्लेवर का। इसको भी हम मिक्स कर लेंगे और इसके बाद मैं थोड़ा सा पानी और इसके ऊपर डालूँगी। इसको हम एक मिनट के लिए और पकाएंगे बिल्कुल धीमी आंच पे। तो ये देखिए friends, ये हमारी जो है बहुत ही टेस्टी साउथ इंडियन फ्लेवर की सूजी के नाश्ते की बॉल्स बनके तैयार हैं। इसके ऊपर मैं थोड़ा सा नींबू छिड़क रही हूँ और हरा धनिया भी छिड़क रही हूँ और इसके बाद इसको हम गर्मा गर्म सर्व कर देंगे। तो ये बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस हमारा suji ka nashta बनके तैयार हो गया है। I hope friends आपको इसकी recipe बहुत पसंद आई होगी। पसंद आई है तो एक बार ट्राई ज़रूर से ज़रूर कीजिएगा। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको recipe कैसी लगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा और अपने friends के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
तो फिर मिलती हूँ ऐसे ही किसी बढ़िया वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।
और friends ये कुछ दूसरे वीडियोज़ हैं हमारे चैनल के जो आप क्लिक करके देख सकते हैं। Thank you.